नमस्कार दोस्तों मैं हूँ रभी और आप देख रहे हैं हमारा यूटूब चैनल रभी इलेक्टिकर हाउस वाइरिंग स्वीच बोट कनेक्शन वाइरिंग बिली सम्मंदित सारे वर्क तो हमारे इस चैनल पर इसी का वर्क सिखाया जाता है और यह चैनल हमारा भी नया भी ह तो आप लोग भी सब्सक्राइब करिए तो दोस्तों सबसे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और प्रेस करके और वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय समय में मिलती रहे और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक किजिए और जाज़ कि पहले से बोड लगा हुआ है और उसमें बेली सप्लाई पहले सा हिए अगर उसमें हम अगर इनवर्टर का कनेक्शन करना चाहें तो किस तरह से करेंगे तो इसी टोपिक पर वीडियो है हमारा तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरह और देख लेते हैं तो दोस्तों इसके पहले हमने जो वीडियो बनाया था तो उस वीडियो में इसी बॉर्ट का कनेक्शन करके हमने आपको दिखाया था तो यह बिजली का कनेक्शन था यानिक न्यूटल और फेस यानिकी यह में पाउर सप्लाई से यह बॉर्ट चलेगा तो अब मान लिए कि हम में यह पले सिपूट लगा हुआ है isने सप्लाइब पहले से है और अब हमें इसमें कानेक्शन होगा का हुए तो हम कैसे करेंगे निक हafter क्या वायर हम यहीं समझे आधा जोड़ेंगे पर नमसकार दोस्तु तो Ga जोबी से लाइक कर देजिए ताकि वीडियो अब के लिए और भी दिशुन बनने वाली है तो चलिए इसका करनेक्षन करके देखते हैं तो कैसे इसका कनेक्षन करना फ Sache कहां पर जोड़ेंगे और कैसे जोड़ेंगे कि आ थो देखिए इनवर्टर का वार जोड़ने के लिए इनवर्टा को से फि мышx निकल के आता है ठीक है तो इसमें प्छ सहली से लगा हुआ है यह सकता है यह लाला वाला Myanmar राखे Monkey जो कि सुछ के ऊपर हुले inverter का मतलब है कि एक फेस और हमें इसके अंदर इंटर करना है ठीक है और न्यूटल यही रहता है न्यूटल सारे का यह काम करता है तो हमने इसे और एक फेस और एंटर करना है और हमारा यही वर्क करेगास तो चलिए इसको करके देखते हैं तो सबसे पहले हमें क्या देखना है कि मैंने हमें होकिट और एक लाइट से ऐक प्रहएं रिगुर्ट तो यह तीन का मैंने जी हमें करना है जो कि हमारे इंवर्टर पॉइंट से तो सबसे पहले इसका हम फेस वाला कनेक्शन देखेंगे कि कहां पर जा रहा है तो देखे इस लाइट का जो फेस का कनेक्शन है यह हमारा रेड़ वाला इसके नारे वाला स्वीच पर है और यह फैन रेगुलेटर की बात करें तो फै से हमें इस तीन स्वीच में हमें अलग से एक फैस देनी है तो इसे क्या करेंगे कि हम यहां से इसे कट कर देंगे ठीक है यहां से हटा देंगे यह देख लिए इसको हटा दिए यह कट कर लिए हम अब यह तीन स्वीच अलग हो गया और यह तीन स्वीच अलग हो गया तो य सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब टार्फे और इंडिएटर देख लेक्किजा डियुक्त ärत फेस्ज यह रहा है है यह धोट करेंगे यहां से छोड़ा करके अभी से हम इस वाले में एक दू तीन ये तीनों में से किसी एक पर हम लाकर जूड़ देंगे यानि कि जो में पाउर सप्लाई हम इसमें देंगे यह में पाउर सप्लाई की है तो यह में पाउर सप्लाई हमारा इस सुच पर आना चाहिए इस तिनों पर तो यहां से इसको लेंगे और यहां से इसको खुल लेंगे हैं अब कर दो चुनिए इसको हम खुल लिए और दूस्तरी वार एक लिए लेते हैं तो वायर को माप लेते हैं कितना रहा है तो यह इतना कटेंगे तो हो जाएगा दो चलिए इसका कनेक्शन हम कर देते हैं जो कि यह पहले से था इस तरह से क्वल चेंज करना था तो वायर छोटी पड़ गई तो हमां बदलना पड़ रहा है तो चलिए अब इसको हम इस तीनों सुच पर हम देंगे नीचे वाले पॉइंट पर क्योंकि यह डायरेक्ट फेस हैं कि दोस्तों पत्ले वायर से कर रहे हैं अगर आपको करना कनेक्शन तो आप मोटे वायर से करिएगा यह के बार से तो हमें आपको सिर्फ दिखाना है और सिखाना है इसलिए हम इस वार से कर रहा है तो इस तीनों सुच से सुच के किसी भी भी एक पर जोड़ देंगे चलिए तो यह हमारा हो गया मैं पावर सप्लाई बिजली का देख सकते हैं यह लाल वाला रहा है सीधा और यह फेस हमारा इस तिनों पर है ठीक है निउटल यही रहेगा बार बार करें निउटल रहेगा निउटल में कुछ शेज़ड नहीं करना है अब लेते हैं इनवर्टर कवार दूसरा फेस ठीक है तो इनवर्टर कवार हमें एक दो तीन यह तीन स्वीच तो यहां पर हमें लगा देना है और बाकि सब जैसे है बस वैसे ही रहेगा ज़दे इसको हम यहां पर लगा देते आ है यह हमारा दूसरा फेसिस के अंदर इंटर हो गया और यह हमारे बन गया है हमारा दो फेस और एक नूटन है तो काला वाला नूटल है और लाल वाला जो है यह हमारा में फेस है और ग्रीन वाला जो है यह हमारा इंवार्टर का वायर हो गया तो यह हमारा इंवार्टर से वर्क करेगा और यह मारा बिजली से वर्क करेगा तो यह दो फेस हो गए हमारे यह दून फेस है ठीक है इंवा आपको अच्छे से समाझ में आए तो देखे इसके हम हरे कलर से खिच देते हैं यह इनवर्टर की है में फेस और यहां से तीसरा कॉन यह है है तो यहां से हम 25 पिन सोकेट को दे देते हैं और इसके बाद में दूसरा वाला गुलेटर यहाँ आजाएगा और तीसरा वाला स्विज्ज जो है यह हमारा लाइड पॉइंट का तो चलिए यह लाइड पॉइंट से हम लेके आते हैं और यहां पर जोड देते हैं और हमारा जो वायरब निकल रहा है वो यहां से एक वार निकल रहा है हमारा मेन पाउर के लिए और एक वार हमारा निकल रहा है यहां से यह वाला और यह जा रहा है इंडिगेटर पर ठीक है तो इसको लेकर चलते हैं इंडिगेटर पर इंडिगेटर से हो के यह हमारा मेन पाउर बाहर निकल जाएगा तो देख लिए यह हो गया दो फेस हो गए यह भी फेस है और नीचे वाला भी फेस है इंवर्टर का तो यह है इंवर्टर का फेस आए फ्लिक दिये चलिए तो इस तरह से दूस्तों पहले से जो बोड हमारा लगा हुगा है तो इस तरह से इसका हम कनेक्शन कर सकते हैं और ड्राइंग का अगर स्क्रीन सोट लेना है तो थोड़ा सा मेरा कर देते हैं ड्राइंग का भी इसक्रीन सोट आप ले दीजिए तो चलिए ये स्क्रीन सोट आप ले सकते हैं तो इसी तरह से कनेक्शन होना है जो पहले से कनेक्शन है उसमें भी आगर अगर नया कनेक्शन करना चाहें तो नया कनेक्शन इस तरह से भी होगा इस तरह से नया कनेक्शन भी होगा और पुराने कनेक्शन को भी इस तरह से हम ब